नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Deepak Dwivedi. हमने पिछले क्लास में पढ़ा हुआ था रॉक स्ट्रक्चर के बारे में, रॉक सिस्टम के बारे में, चट्टान के क्रम के बारे में। आज हम भौतिक भूगोल या जिसे हम कह सकते हैं उच्चावच, इंग्लिश में कहते हैं रिलीफ, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो भारत जो है विविधता वाला देश है, जहाँ पे पर्वत भी हैं, पहाड़ियाँ भी हैं, पठार भी हैं और मैदानी क्षेत्र भी है। इन पर्वत, पठार और मैदानी क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो भारत को हम कई भागों में विभाजित कर सकते हैं इन सारी चीज़ों में। भारत में भू आकृतिक दृष्टि से अगर हम देखें तो भारत को हम कई भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कितने प्रतिशत क्षेत्र पर क्या-क्या है भारत के। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि भारत के 10.7% क्षेत्र पर पर्वतीय भाग है, 18.6% पर पहाड़ियां हैं, 27.7% पर पठारी भाग है और 43% लगभग पर मैदानी भाग है। तो ये नोट कर लेंगे, 10.7 पर्वतीय, 18.6 पर पहाड़ी, 27.7 पर पठारी और 43% पर मैदानी। देखिए, आपको ऐसे देखने में लगेगा कि मैदान जो है सर्वाधिक क्षेत्र पर फैले हुए हैं, पर देखिए क्या है कि पहाड़ पठार को मिला लें, क्योंकि सबसे बड़ा जो भारत का भू आकृतिक भाग है वो प्रायद्वीपीय भाग है। ये बात नोट करेंगे आप, कल को एग्जाम में जाएगा कि सबसे बड़ा भारत का भू आकृतिक भाग कौन सा है, तो वो है प्रायद्वीपीय भाग, जो भारत का सबसे बड़ा भाग है, जो लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जो लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। आगे हम देखेंगे भारत के भौतिक भाग के बारे में। तो आपको दिख रहा है ये है उत्तर का Himalaya प्रदेश जो हम देखेंगे, ये उत्तर का Himalaya प्रदेश या पर्वतीय भाग कहेंगे। ये है जो मैं नीले रंग से बना रहा हूं, ये है मैदानी भाग।
और ये है भारत का प्रायद्वीपीय पठारी भाग, प्रायद्वीपीय पठारी भाग। और ये है भारत का तटवर्ती क्षेत्र, समुद्र तटीय क्षेत्र या तटीय मैदानों के नाम से इसे जाना जाता है। ये है तटीय मैदान और ये है भारत का पठारी क्षेत्र या प्रायद्वीपीय क्षेत्र इसे हम कहते हैं। ये भारत का मैदानी इलाका है और ऊपर वाला जो है वो पर्वतीय प्रदेश है। एक क्षेत्र और बचा हुआ है जो हमारा कहलाता है द्वीपीय क्षेत्र, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार। इसके अलावा हमारे अपतटीय द्वीप हैं जो हमारे बिल्कुल किनारे पर हैं, तो इन द्वीपों का अध्ययन करेंगे तो कुल मिलाकर हम भारत को कितने भागों में बांट सकते हैं? तो भारत को निम्न भागों में बांट सकते हैं। पहला भाग Himalaya पर्वत वाला भाग या उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, दूसरा मैदानी भाग, तीसरा प्रायद्वीपीय पठार, चौथा समुद्र तटीय मैदान और पांचवा द्वीप की क्षेत्र। तो इन पांच भागों में हम भारत को विभाजित कर सकते हैं। तो ये भारत के भूभाग हैं जो आप मैप में आपको दिख रहे हैं कि इस तरह से हम भारत को विभाजित कर सकते हैं। आप थोड़ा सा और फोकस करेंगे तो हम सबसे पहले इस पूरे पार्ट में हम अध्ययन करेंगे Himalaya का। आज का जो हमारा विषय है वह उत्तरी भाग यानी Himalaya का अध्ययन करना है। तो Himalaya के अध्ययन में आप कुछ प्रमुख बातों को खास ध्यान देंगे। ये है काराकोरम रेंज, ये है लद्दाख, फिर है जास्कर, पीर पंजाल और ये है महान Himalaya. ये है मध्य Himalaya और सबसे निचले भाग में है शिवालिक श्रेणी। तो इस तरह चार भागों में हमने बांटा हुआ है। ऊपर के जो भाग है इसको हम ट्रांस Himalaya के नाम से जानते हैं। तो पहला भाग हो जाएगा ट्रांस Himalaya, जिसे हम टेथिस Himalaya भी कह सकते हैं, जिसे हम टेथिस Himalaya का नाम भी दे सकते हैं कि इसका नाम टेथिस Himalaya होगा। दूसरा भाग जो हमने देखा है ये भाग है महान Himalaya.
तीसरा भाग जो है इसे हम कहते हैं लघु Himalaya या अंग्रेजी में कहते हैं लेसर Himalaya. और चौथा भाग होता है शिवालिक श्रेणी। हम इसमें पांचवा भाग भी बना सकते हैं, पूर्वांचल। फिर से मैं लिख देता हूं पूरे भाग कौन-कौन से हैं। तो पहला भाग है ट्रांस Himalaya या टेथिस Himalaya, दूसरा है महान Himalaya, तीसरा है लघु या लेसर Himalaya या इसे हम मध्य Himalaya के नाम से भी जानते हैं, चौथा है शिवालिक श्रेणी और पांचवा हम पढ़ सकते हैं पूर्वांचल। नॉर्थ ईस्ट Himalaya के बारे में हम जानेंगे कि पूर्वांचल में क्या क्या है। दूसरी बात, अगर हम ऐसा याद करें कि समझ लीजिए एक व्यक्ति बैठा हुआ है तो उसके कमर के ऊपर का भाग जो सिर तक वो महान Himalaya है, घुटने जो है मध्य Himalaya हैं और जो पैर हैं वो शिवालिक है। इसलिए शिवालिक को Himalaya का पर्वत पदी प्रदेश, फुट हिल्स ऑफ Himalaya के नाम से भी जाना जाता है। Himalaya जो है भारत में एक चाप की आकृति में फैला हुआ है, जिसकी लगभग लंबाई 2500 किलोमीटर है पूर्व से लेकर पश्चिम तक। पाकिस्तान से लेकर यह म्यांमार तक फैला हुआ है, बर्मा तक फैला हुआ है, जिसकी चौड़ाई पश्चिम में 500 किलोमीटर है, जो पूर्व तक आते आते लगभग 300 किलोमीटर हो जाती है। तो कभी upsc आप देखें इस तरह कथन आता है कि पश्चिम से पूर्व तक जाने पर इसकी चौड़ाई घटती है या बढ़ती है, तो हम देखें इसकी चौड़ाई घटती है। Himalaya पर्वत जो है गंगा के उत्तर में है और Himalaya पर्वत और उत्तरी मैदान को विभाजित करने का कार्य Himalaya फ्रंट फॉल्ट करता है। Himalaya फ्रंट फॉल्ट जो है Himalaya पर्वत माला और उत्तरी भारत के मैदान को अलग करने का कार्य करता है। तो Himalaya पर्वतमाला पाकिस्तान, चाइना, नेपाल, india में फैली हुई है और इसका कुछ हिस्सा म्यांमार तक भी जाता है। इतने देशों में ये पर्वतमाला फैली है। भारत की बात करें तो भारत में यह पर्वतमाला जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश में फैली है। मैं एक राज्य देश का नाम लिखना भूल गया, भूटान। भूटान तो पाकिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, इंडिया, म्यांमार में फैली हुई है। शिवालय का कुछ भाग यूपी में भी मिलेगा और बिहार में भी मिलेगा। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और इसके शिवालिक के भाग उत्तर प्रदेश और बिहार में भी मिलते हैं। पूर्वांचल में यह भाग दक्षिण की तरफ नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम होते हुए भारत और म्यांमार की सीमा बनाता है। अरुणाचल से कहाँ चला जाता? दक्षिण की ओर मुड़कर, तो कहाँ पहुँच जाता? दक्षिण की ओर मुड़कर मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, इतने राज्यों में इसका विस्तार हो जाता है। तो ये Himalaya पर्वत भारत के काफ़ी बड़े हिस्से को कवर करता है। अगला मुद्दा आता है कि Himalaya पर्वत की उत्पत्ति कैसे हुई। तो हमने पहले पढ़ा हुआ है टेक्टोनिक्स, जब हम प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ रहे थे कि पेंजिया और पैथालांसा बीच में टेथिस सागर था। तो अधिकांश विद्वानों का कहना है कि टेथिस सी के ऊपर उठने से इसका विकास हुआ है, लेकिन उत्थान किसने किया, कितने चरणों में हुआ, इसको लेकर विभिन्न प्रकार के सिद्धांत हैं। तो एक सिद्धांत है भूसन्नति का सिद्धांत, जियोसिंक्लिनल थ्योरी। प्री में इतना वैसे नहीं आएगा, केवल आप थ्योरी समझें तो एक प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत है, एक भू सन्नति का सिद्धांत जो है वो दिया गया है, और इस सिद्धांत को विचार करने वाले हैं D N Wadia, M S Krishna, G E Pilgrim, P J Conathan, K S Wadia, J M Ward, I C Pandey, बहुत नाम है जिन्होंने इनके बारे में बताया। वास्तव में दो प्लेट हैं, एक इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है और एक यूरेशिया प्लेट है। दोनों के कारण जो बलन उत्पन्न होता है, इस बलन से Himalaya का जन्म हुआ है। इस बलन से Himalaya का जन्म हुआ है। तो टेथिस सागर जो है वो धीरे-धीरे ऊपर उठता चला गया और Himalaya का निर्माण हुआ। डीएन वाडिया कहते हैं कि 12 करोड़ वर्ष पहले, 12 करोड़ वर्ष पहले क्रिटिसस काल में सबसे पहले महान Himalaya का निर्माण हुआ।
और 12 करोड़ वर्ष पहले से लेकर 7 करोड़ वर्ष के समय तक इस महान Himalaya का निर्माण जो है वो हो गया। और साथ ही साथ लद्दाख, जास्कर पर्वतमालाओं की भी उत्पत्ति यहाँ पर हुई। दूसरा जो चरण है इसका वो लगभग 2.5 से 3 करोड़ वर्ष के समय हुआ, मायोसिन काल में हुआ, जिसमें लघु Himalaya या मध्य Himalaya का निर्माण हुआ। इस लघु Himalaya भी ऊपर उठा, जिससे महान Himalaya भी ऊपर उठता चला गया। और इस लघु Himalaya की पीर पंजाल, धौलाधर, महाभारत आदि श्रेणियां आपको दिखाई दी। सबसे अंतिम चरण में जो लगभग 10 लाख वर्ष प्लीटोस्टोसिन युग में हुआ, प्लीटोस्टोसिन युग में हुआ, जिसमें शिवालिक पर्वतमाला का जन्म हुआ। शिवालिक पर्वतमाला जो है लगभग बोल्डर और कीचड़ से बनी हुई है, जिसमें टेथिस सी की गाद आपको दिखाई देगी। शिवालिक पहाड़ियों के साथ-साथ अन्य पहाड़ियों में विशेषकर हमें जीवाश्म मिलते हैं, पर सर्वाधिक जीवाश्म जो है वो हमें शिवालिक पर्वतमाला में प्राप्त होते हैं। तो इस तरह देखें Himalaya का निर्माण हुआ और Himalaya का जो निर्माण है, क्योंकि भारत जो है दक्षिणी गोलार्ध में था और करोड़ों वर्षों के बाद धीरे-धीरे आज की स्थिति में पहुंच गया, तो लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है। और इसके बारे में कहा जाता है कि लगभग 5 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दर से वर्तमान में यह ऊपर की ओर गति कर रहा है, जिससे Himalaya की ऊंचाई लगातार बढ़ रही है। इस तरह से Himalaya का जो निर्माण इन दो प्लेटों के टकराने से हो रहा है, यूरेशिया प्लेट और इंडियाना प्लेट के कारण Himalaya की ऊंचाई बढ़ रही है। प्रश्न आता है कि क्या अभी भी बढ़ रही? हाँ, अभी भी प्रक्रिया जारी है, क्योंकि अभी भी समस्थितिक संतुलन नहीं आया है और यहाँ की नदियाँ अभी भी युवा अवस्था में हैं। झीलों का तल भी ऊंचा उठ रहा है, जो बताता है कि Himalaya में आज भी बलन प्रक्रिया, प्लेट टेक्टोनिक्स प्रक्रिया जो है आज भी जारी है। तो ये हो गया Himalaya की उत्पत्ति को लेकर जानकारी।
अब हम बात करते हैं Himalaya के अलग-अलग भागों की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रांस Himalaya, जिसमें काराकोरम, लद्दाख, जास्कर रेंज है। इनको हम ट्रांस Himalaya के नाम से जानते हैं, या Himalaya के पार पर्वत कहते हैं, या इन्हें हम टेथिस पर्वत या तिब्बत Himalaya के नाम से भी जानते हैं। दूसरा भाग अगर हम देखें तो दूसरा भाग है वृहद Himalaya या ग्रेट Himalaya या महान Himalaya के नाम से। दूसरा भाग है बृहद Himalaya. यह है मध्य Himalaya, या जिसे हम लघु Himalaya भी कहते हैं। तीसरा भाग है जो अलग-अलग छोटे टुकड़ों में फैला हुआ है, एक लगातार सतत श्रेणी के रूप में नहीं है, यह है शिवालिक। और ये है आपका पूर्वांचल Himalaya, जिसे हम अगले चरण में पढ़ेंगे। तो ये है हमारा जो पढ़ना हमें ट्रांस Himalaya में। हम पढ़ेंगे काराकोरम, लद्दाख और जास्कर रेंज के बारे में पढ़ेंगे। काराकोरम, लद्दाख और जास्कर पर्वतमाला के बारे में पढ़ेंगे। तो इस तरह हम इन्हें हम चार भागों में और पांचवा पूर्वांचल में विभाजित कर सकते हैं। Himalaya जो पर्वतमाला है, मैंने बताया कि यह लगभग 2400-2500 किलोमीटर तक फैली हुई है। लगभग इसका फैलाव 22 डिग्री देशांतर में है। 22 डिग्री देशांतर में पूर्व से पश्चिम की ओर फैला हुआ है। इसकी चौड़ाई पश्चिम से पूर्व की ओर जाने पर कम होती है। लगभग 5 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है Himalaya का क्षेत्र। एशिया महाद्वीप में जितनी भी ऊंची चोटियां हैं उसमें से अधिकांश Himalaya पर्वतमाला पर स्थित है। उसमें से अधिकांश जो हैं वो Himalaya पर्वतमाला पर स्थित है।
तो जो मैंने अभी चर्चा की थी उसको फिर से मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये काराकोरम, बीच में लद्दाख रेंज, जास्कर, ये है महान Himalaya, ये है लघु Himalaya या मध्य Himalaya, ये है शिवालिक श्रेणी जो अलग अलग टुकड़ों में बटी हुई है, और ये है पूर्वांचल की बात। एक बार आप फिर से देख लीजिए, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, महान Himalaya से इंग्लिश में ग्रेट Himalaya, लघु Himalaya, शिवालिक रेंज। सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे ट्रांस Himalaya क्षेत्र का। तो ट्रांस Himalaya में काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, इन तीन पर्वतमालाओं के बारे में हम पढ़ेंगे। ट्रांस Himalaya या तिब्बत Himalaya या टेथिस Himalaya या Himalaya पार के पर्वत के बारे में। इनका अधिकांश भाग तिब्बत में है, इसलिए इनको तिब्बत Himalaya भी कहते हैं। इसमें लद्दाख है, जास्कर है, कैलाश है, काराकोरम है। इनकी औसत ऊंचाई इकतीस सौ मीटर है, एक हज़ार किलोमीटर की लगभग लंबी है। इसमें सबसे प्रमुख जो श्रेणी है काराकोरम है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट केटू है, जिसे हम गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जानते हैं। गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हिडन, ब्रॉड पीक, गाशे ब्रूम नामक चोटियां हैं। K2, hidden, broad peak, Gasherbrum नामक चोटियां हैं। यही काराकोरम श्रेणी पश्चिम में काराकोरम, और जैसी पूर्व में जाती है तो यही श्रेणी कैलाश पर्वत में मिल जाती है, जहां शिव का निवास स्थान है। यही काराकोरम रेंज पूर्व की ओर जाने पर कैलाश पर्वत से जाकर मिल जाती है। इसी पर्वतमाला की बात करें काराकोरम की, तो इसी काराकोरम पर्वतमाला पर सियाचिन ग्लेशियर है।
जो कि विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र कहा जाता है सियाचिन ग्लेशियर, जिसे हम एशिया का कॉकपिट भी कहते हैं। इस काराकोरम को हम कृष्णगिरी पर्वत के नाम से ही जानते हैं। इसके अलावा यहाँ बालतोरा ग्लेशियर भी है, बियाफो भी है, पर सबसे बड़ा है सियाचिन ग्लेशियर, जो काराकोरम रेंज पे है। उन्नीस सौ चौरासी में ऑपरेशन मेघदूत के द्वारा इस पर हमने अधिकार किया हुआ था। दूसरी श्रेणी है इसकी लद्दाख श्रेणी। लेह के उत्तर में यह श्रेणी है। इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वह राकापोशी। राकापोशी जो है लद्दाख श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है राकापोशी। और यहीं पर है अक्साई चिन, जहां पर चीन ने अधिकार 1962 में कर लिया। तीसरी श्रेणी है जास्कर। जास्कर श्रेणी जो है हिमाचल तक, कश्मीर से जलती है हिमाचल तक, और जास्कर श्रेणी और लद्दाख के बीच में ही सिंधु नदी प्रवाहित होती है। तो सिंधु नदी जो है वो लद्दाख और जास्कर पर्वतमालाओं के बीच बहती है, लद्दाख और जास्कर के बीच बहती है। ये देखिए आपको सिंधु नदी आपको दिख रही होगी, ये देखिए सिंधु नदी है, ये सिंधु नदी है जो जास्कर और लद्दाख पर्वतमालाओं के बीच से बह रही है। और इसी काराकोरम रेंज से दो नदियां निकल कर आ रही हैं, श्योक और नुब्रा, श्योक और नुब्रा। और इसी काराकोरम पर्वतमाला पर काराकोरम पास है। इस क्षेत्र को पाकिस्तान ने चीन को दे दिया है और यहीं से सीपीईसी जो है वो जाने की बात चल रही है, जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के नाम से जाना जाएगा। और इसी जास्कर के दक्षिण में है ग्रेट Himalaya, महान Himalaya रेंज। तो अब हम बात करेंगे महान Himalaya रेंज के बारे में। तो ये है महान Himalaya रेंज जो कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल, नेपाल, सिक्किम, भूटान, अरुणाचल प्रदेश तक फैली हुई है। लगभग 2400 से 2500 किलोमीटर इसकी लंबाई है और औसत ऊंचाई 6100 मीटर है। विश्व की सबसे ऊंची पर्वतमाला कही जाती है। लंबी की बात नहीं, लंबी पर्वतमाला आएगी तो आप बोलेंगे एंडीज। लंबी पर्वतमाला क्या बोलेंगे? एंडीज बोलेंगे। पर सबसे ऊंची पर्वतमाला है वो कौन सी है? बृहद Himalaya. बृहद Himalaya जो है नंगा पर्वत से शुरू होकर नामचा बारवा तक जाती है। नंगा पर्वतमाला से शुरू होकर नामचा बारवा तक जाती है। या हम बात दूसरे शब्दों में बात करें, सिंधु नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के गॉर्ज तक ये पर्वतमाला फैली हुई है। सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्र तक ये पर्वतमाला फैली हुई है, जिसका सबसे ऊंचा भाग जो है वो मध्य वाला भाग है जो नेपाल में मिलता है। यहाँ पर सबसे ऊंची चोटियां इसी क्षेत्र में प्राप्त होती हैं। यह हमेशा बर्फ से ढका रहता है, इसलिए इसे हिमाद्री का नाम भी दिया जाता है कि इसे हिमाद्री के नाम से जाना जाता है। इस पर्वतमाला का निर्माण जो है ग्रेनाइट नीस चट्टानों से, आर्कियन चट्टानों से हुआ है। यहाँ पर शंकुधारी वन मिलेंगे, यहाँ पर शंकुधारी वन मिलेंगे और सर्वाधिक ऊंची चोटियां भी इसी क्षेत्र में प्राप्त होंगी। तो ये है, बता चुके हैं आपको किस तरह से क्षेत्र है। अब हम बात करेंगे सबसे ऊंची चोटियां भी इसी क्षेत्र में मिलेंगी, जैसे कि माउंट एवरेस्ट। तो माउंट एवरेस्ट को हम सागर माथा के नाम से भी जानते हैं, सागर माथा के नाम से भी जानते हैं और तिब्बती भाषा में से चोमोलांगमा भी कहते हैं। तिब्बती भाषा में इसे चोमोलांगमा भी कहते हैं। खास बात यह है कि ये नेपाल और चीन की सीमा पर ही याद रखेंगे आप, क्योंकि जनरली गलती हो जाती है एग्जाम में, हम भारत टिक कर देते हैं। तो नेपाल और चीन की सीमा पर है। 8850 मीटर इसकी ऊंचाई हो चुकी है सागर माथा की, जो नेपाल Himalaya पर है। इसी के बाद दूसरी सबसे ऊंची चोटी माउंट केटू है, जो हम चर्चा कर चुके हैं। तीसरी है कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है सिक्किम में है, जो सिक्किम और नेपाल की सीमा पर है कंचनजंगा। सिक्किम और नेपाल की सीमा पर है कंचनजंगा। इसके बाद है मकालू, जो नेपाल में है। इसी महान Himalaya पर है मकालू, जो नेपाल में है। मकालू कहाँ पर है? नेपाल में है। धौलागिरी कहाँ पर है? नेपाल में है।
अन्नपूर्णा कहाँ पर है? नेपाल में। तो धौलागिरी, मकालू, अन्नपूर्णा ये नेपाल में स्थित चोटियां हैं। इसके अलावा नंदा देवी जो है वो उत्तराखंड में है। एक ऐसी चोटी है जो पूरी तरह भारत में स्थित है और सबसे ऊंची है। ये बड़ा कठिन प्रश्न होगा जब कभी आएगा कि एक ऐसी चोटी का नाम बताइए जो पूर्णतः भारत में स्थित है, तो वो है नंदा देवी, जो 7817 मीटर की ऊंचाई पर है। यह कुमाऊं Himalaya में। आगे हम देखेंगे कुमाऊं एक सब क्या है, एक प्रादेशिक विभाजन है जो हम देखेंगे। कुमाऊं Himalaya में स्थित है ये पर्वतमाला। नामचा बारवा तिब्बत में स्थित है। तो इस तरह यहाँ पर पर्वतमालाएं स्थित है, चोटियां स्थित है। ग्लेशियर की बात करें तो यहाँ पर आपको ग्लेशियर मिलेंगे मिलाम, गंगोत्री, जेमू। कुमाऊं Himalaya उत्तराखंड में मिलेंगे मिलाम और गंगोत्री। जेमू ग्लेशियर मिलेगा सिक्किम में, जेमू ग्लेशियर मिलेगा सिक्किम में। तो ये है महान Himalaya के बारे में। महान Himalaya में कुछ खास दर्रे भी मिलते हैं। तो महान Himalaya के हम दर्रों की अगर हम बात करें तो सबसे पहले कश्मीर में देखें कि कश्मीर में कौन-कौन से दर्रे प्राप्त होते हैं हमें। तो कश्मीर में बुर्जिल और जोजिला दर्रा यहाँ पर मिलता है। बुर्जिल दर्रा जो है, ये बुर्जिल दर्रा है, ये बुर्जिल दर्रा कश्मीर को पीओके से जोड़ता है। कश्मीर को पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से जोड़ने का काम बुर्जिल दर्रा करता है। फिर है जोजिला। तो जोजिला जो दर्रा है, ये है जोजिला दर्रा। ये जोजिला दर्रा कश्मीर घाटी को लद्दाख घाटी से जोड़ता है। या हम बात करें श्रीनगर से कारगिल जाने वाले मार्ग पर स्थित है यह दर्रा। नेक्स्ट दर्रा है आपका बारालाचा, जो हिमाचल में है, जो हिमाचल को कश्मीर से जोड़ने का काम करता है, वर्तमान में लद्दाख से जोड़ने का काम करता है। अगर आप मनाली से लेह जाएंगे तो इस दर्रे को पार करेंगे। अगला दर्रा है सिपकीला। सिपकीला को हम सतलज नदी का प्रवेश द्वार कहते हैं। साथ ही सिपकीला जो है प्राचीन काल में भारत और चीन के बीच एक व्यापारिक दर्रा था। भारत और चीन के बीच एक व्यापारिक दर्रे के रूप से जाना जाता है। हिमाचल को चीन से या तिब्बत से जोड़ने का काम करता है सिपकीला।
उसके बाद है उत्तराखंड में थांगला, नीति और लिपुलेख दर्रा। थांगला, नीति और लिपुलेख दर्रा, ये तीनों दर्रे उत्तराखंड को चीन से जोड़ने का कार्य करते हैं। लिपुलेख को हम गेटवे ऑफ मानसरोवर यानी मानसरोवर का प्रवेश द्वार कहते हैं। मानसरोवर का प्रवेश द्वार के नाम से जाना जाता है इस लिपुलेख दर्रे को। सिक्किम में आते हैं तो सिक्किम में पहला दर्रा जो है वो नाथुला दर्रा है। नाथुला दर्रा जो है सिक्किम को चीन से जोड़ने का कार्य करता है। फिर है जैलेपला। जैलेपला दर्रा जो है सिक्किम में है, चुंबी घाटी से होकर जाता है और बौद्ध भिक्षु यहीं से प्राचीन काल से आया करते थे, यहीं से ल्हासा तक सड़क मार्ग जाता था। तो ये कुछ प्रमुख दर्रे हैं जो महान Himalaya के हैं, इन्हें आप नोट कर लेंगे कि कौन-कौन से दर्रे इस महान Himalaya से जुड़े हुए हैं। महान Himalaya और लघु या मध्य को विभाजित करने का काम मेन सेंट्रल थ्रस्ट करता है। इसे विभाजित करने का काम मेन सेंट्रल थ्रस्ट करता है, जो दोनों को बांट देता है। मेन सेंट्रल थ्रस्ट करता है। आगे हम बात करेंगे लघु Himalaya की। तो ये लघु Himalaya है जिसको हम लेसर Himalaya के नाम से जानते हैं, और महान Himalaya और इसी लघु Himalaya के बीच में विभिन्न घाटियाँ हैं। इस लघु Himalaya या मध्य Himalaya को हिमाचल श्रेणी के नाम से भी जाना जाता है। 1300 से 1500 मीटर उसकी औसत ऊंचाई है और चौड़ाई लगभग इसकी 80 किलोमीटर है। इसकी चौड़ाई लगभग 80 किलोमीटर है।
इस श्रेणी को अलग-अलग जगह अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे जैसे कि इसे हम कश्मीर में पीर पंजाल कहते हैं, पीर पंजाल कहते हैं, तो हिमाचल में इसे धौलाधर कहते हैं। उत्तराखंड में मसूरी श्रेणी के नाम से जानते हैं, तो नेपाल में इसे हम महाभारत श्रेणी कहते हैं। नेपाल में इसे हम महाभारत श्रेणी के नाम से जानते हैं। सिक्किम में इसे डोंकिया भी कहते हैं। भूटान में इस श्रेणी को काला पर्वत या ब्लैक माउंटेन के नाम से जानते हैं। अरुणाचल में इसे डफला कहते हैं। इसके क्षेत्रीय नाम है जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल, हिमाचल में धौलाधर, उत्तराखंड में मसूरी, नेपाल में महाभारत, सिक्किम में डोंकिया, भूटान में काला पर्वत, अरुणाचल में इसे डफरा सीरीज के नाम से भी जानते हैं। इन्हीं पर्वतमाला महान Himalaya और मध्य Himalaya के बीच में विभिन्न प्रकार की घाटियों का निर्माण होता है। जैसे कश्मीर में है कश्मीर घाटी जिसमें झेलम नदी बहती है। हिमाचल में मिलेगी कुल्लू घाटी जिसके बीच में ब्यास नदी बहती है। कश्मीर घाटी में कौन सी नदी है? झेलम। कुल्लू घाटी में कौन सी नदी है? ब्यास नदी बहती है। नेपाल में मिलेगी काठमांडू घाटी, नेपाल में मिलेगी काठमांडू घाटी। इस मध्य Himalaya की बात करें या हम लघु Himalaya की बात करें, लघु Himalaya का निर्माण जो है स्लेट, चूना पत्थर और क्वार्ट्ज के माध्यम से हुआ है। और यहाँ पर अब जंगलों को काटने के कारण इस इलाके में।